कि अभी वाल इंट्रस की काफी तेदाद है पाशा वाल इंट्रस के साथ रोजाना ही जो है अपने खियारत का इजहार करते रहते हैं फिर इंशालला एन एक दिन खबल भी जो है जूलू से वाल इंट्रस की बाद रेक्ट होती है कंड़क करेंगे वाल इंट्रस बे इंट्रस के मौखे पर आलम इसलाम के मुसल्मान और दीगर तमामी अजरात इंतहाई खुशू और खुशू के साथ सरकार दौालम के मिलाद की खुशियां मनाते हैं इस खुशूस में मुक्तलिफ जल्से होते हैं और बाद लोग महफिले नाद मनाकित करते हैं और बाद अजरात खसीदे बुरदाश शरीफ और मिलाद की महफिलों से मिलाद की खुशियों का इजहार करते हैं इसके साथे साथ अक्सर लोग गरीबों में खाना किला कर भी मिलाद की खुशियों मनाते हैं चाहे मिलाद का जल्सा हो या महफिले मिलाद हो या खसीदे बुरदा की महफिल हो या और कोई महफिल इसमें इंतहाई खुशु और खुशु के साथ बहुत ही एत्माम के साथ मुसल्मान अने हधरबाद एक अजिम श्चान जलूस सुनी यूनिटेट फॉरम के जहरे इत्माम निकालते हैं वो इंतहाई खुशु और खुशु के साथ निकलता है इसमें हजरत अलिया हुसियनी सहाब खिबला मुर्तुदा पाशा खायद है मारे और मुलाना मुजफर हुसेन बंदा नवाजी सहाब अलम्दुल्ला इसके कन्वीनियर है और दिगर अलमा किराम मशायक इजाम इसमें शिर्कत फर्माते हैं मैं आमतुलमिन से खुसुसी दर्खास करता हूँ कि वे इंतहाई खुशु और खुदू के साथ शरीयत की पाबंदी के साथ जुलूस में शिर्कत फर्माएं और जहां तक मुम्किन हो सकता है दुरूद और सलाम कसरस से पेश करते रहें और एक जगा जमा ना हो बलके दूर दूर रहकर जुलूस को आहिस्ता आगे बढ़ाते जाएं इंशालला जुमा के दिन दो बज़े इंशालला मक्का मजिस से जुलूस का आखाज होगा ल्ला से दुआ है कि लालालमीन आजकर जो मौजूदा वबा है सरकार अधुलादम से जशन के मौके पर पूरी पूरी खतम कर दे और हम सब को सुकून अता फरमाए और या आफात वलियास से हम सब को महफूस फरमाए खुदा आफाएं पर अलहब जशन एड़ मिलाद नबी सल्लालाई वल्यूस के सिक्सिले में मरकजी मिलाद जलूस का इहतमाँ किया जाता है और आशी खान रसूल सल्लालाई वल्यूस वल्यूस हजारों लाखों की तेदाद में इस जलूस में शिर्कत फरमाते हैं और बाली कन्वीनियर मौलाना हाफिज मुजफ़र हुसें साब की जेरे खियादत पिछले कई सालों से ये जलूस बड़े ही अखिदत और इहतराम के साथ मनाया जा रहा है और खायद एहल सुन्नत मौलाना सेयश शाह मौम्मद ऑलिया हुसेंई मुर्तुदा पाशा साब की खास इंतजामात और निगरानी और सरफरस्ती में ये जलूस हर साल बड़े ही अखिदत और इहतराम के साथ निकाला जाता है और इस साल भी अलहम्द लिल्ला सुन्नी उनाइटेड फोरम अफ इंडिया अपनी तमाम तर खोशिशों के जरीए और खुसूसां कर्विनियर जलूस मौलाना हाफिज मुझपर हुसें खान बंदानावादी साहब की खियादत में जलूस निकाला जा रहा है तमाम आलम इसलाम को पेशगी एद मिलाद नबी सुन्लाहु अल्यूस की मुबारक हो और अम आज है ये तमाम एहल सुन्त वूल जमाद जो सुन्ई उनियट फॉरम की जानिबसे इद मिलाद नबी सुल्भ लाजू अल्यूस के पुर्व मस्रवत मौकशपर पर मिलाद जलूस का ह्थियमाम करते हैं मैं तमाम ही लोगों से तमाम अहल सुन्ट जमाद तमाम अहल इसलाम से ये गुजारिश करता हूँ कि ये तमाम इस जलूस में जरूर शिक्त करें और जैसा के बतलाया जा रहा है कि जो हकूमत जो खुवानी लागू किये है उसका इहतेमाम करते हुए उसको मलहूँस रखते हुए इस जलूस में जरूर शिक्त करें जलूस ठाला दो बज्य दिन तारीकी मक्वानी से बर्चंग की लहराई के संगाथ ये जलूस रवाना होगा तमाम लोग जरूस में शिक्त करें السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ खरीफ लाए हैं तो इस जीमन में सुनी उनिटेट फोरम आफ इंडिया की जानिब से सारे आलमों की मखलुखात को जो है आखाय दो आलम से लिए आमद की मुबारक बात प्रिश्ट करता हूं खुबल फरमा लिए आपके मीडिया के जरीए दूसरी चीज़ सुनी उनिटेट फरमाफ इंडिया इंतहाई अंट आमन के साथ और अमन के पईगाम को ही देने के लिए आज से तेरा साल खब्र जीज़ा के मोलना सेद फुरूग दिया जाए, भाईचारगी को आम किया जाए, हिंदू, मुस्लिम, सिक्षाई के फितने, फसादाद को खतम किया जाए, आपस में हर इनसान एक दूसरे के साथ महबत, इखवत, भाईचारा, एक की खुशी पर दूसरा खुशो, एक की तकलिफ पर दूसरा भी उसक ना कुछ किसी भी खिसम की जो है, अजीब खिसम की दहिशत पाई जाती थी, और अल्ला उसके रसूल का करम है, सुनी उनिटेट फॉरम आफ इंडिया ने जब से जलूस की बुनिया डाली, आख़ए दौालम सलसलम के नाम मुबारक से, आख़ए की निजबत से, तो शेर है अजरबाद में अमन, शान्ती और आश्टी का पैगाम आम होते गा, बलके ना सिर्फ ये जलूस, बलके जो कोई भी मजब वाले जलूस निकालते हैं, वो हर जलूस भी अमन के साथ जो है, रवाद दौा होते गा, और इंशालला हमेशा भी ऐसी गुदरते जाएंगा, सुन आपके सदारत में कई फलाही अमूर को अंजाम देती हैं, जिसमें कई गुर्बा मसाकीन के घर को रोटी पहुंचाने का काम अंदम ज्यादा चाहें, खादरी चमन शरीफ में बड़ा संटर खायम कियां, कि लोगों की भलाई के लिए, लोगों की भूब को किस तरीखे से खाबू पाया जा सकता, और दूसरी चीज़, लोगों में कपलों की तक्सीम हो, अनाच की तक्सीम हो, अल्ला का करम यह है, कि हर साल, आठ साल से, बलेट डिमनेशन क्याम भी मुनकित क्या जाता है, सूफी अर्गनेशन की तरफ से, खादरी चमन में, तो अलहम्दिल्ला, यह पोस्ट, कोविट के बावजूद भी, तेरा सो पांच जो है, यूनिट जो है, खुन, अल्ला करम से जो है, परसुन, लोग जाउख दर जाउख, आकर जो है, आखाय दौालम से, अपनी निजबत की वाबस्तगी की दलील पेश करते हुए, यह खुन का भी नजराना पे इसकी खुसूसियत है, सुनी, उनिट, इनुट एट, फरमा फिंडिया, अब रहा सवाल, आखाय दौालम से, अपनी खुशी में, एक जोलूस का इहतेमां भी करती है, तो अब के बार, वो जोलूस, योम जुमा, बारा रभी नूर को जुमे का दिन आ रहा है, तो उस दिन भी जुलूस का इहतेमां होंगा, हजबे अमलदार, आमादे खदीम साबिख की तरह, तो जुलूस की टैमिंगे रहेंगी, के साड़े बारा बजे, खादरी चमन शेरीफ में, नमाज जुमा का इहतेमां रखा गया है, तो लगभग एक बजे, नमाज से फारिख होने के बा बड़ी तन्जीम हमारे जो बिल्कुल चायवे रहते हैं जुलूस में, खादरिया इंटरनेशनल और आपके घंडों का रंग भी एक मुनफरीद अंदाज में जो है, पूरे घंडों में चमकता रहता है, तो माज सालला आप, आप सब अतराफ वाकनाफ के इलाखां से मक्क अज़ात पाशार साब किबला, जानशीने, शेख अल इसलाम, और सज़ादा नशीने, खादिर चमन, हरी घंडी दिखाएंगे, जो हजबे, अमलदार आमदे खदीम, जो रिवायत है हमारी, ज़दी बता कर, घंडी लह लाकर, और दौा होंगी, खूबल पाशार शुतारी लाए जागा, जो मक्का मजीद से निकल कर, मक्का मजीद के बाबू दाखले से निकल कर, चार मिना, गुलदार हाऊस, पत्तर गटी, मदिना बिल्डिंग से होता हुआ, नया पूल, सालार जंग मीजियम, दार-शफा से होता हुआ, पुरानी हविली, फिर उसके बाद मीरा लाली जासे होता वा मगलपुरा वाल्टा होटल के पस एक्तिताम को पहुंचेगा हजब साबिख की पार